दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एनालाइज करेंगे श्री गणेश। अगर इस कंपनी के डिटेल की बात करें तो आप देखेंगे पिछले काफ़ी टाइम से इस कंपनी में लगातार आपको गिरावट देखने को मिल रहा है। बीच बीच में यह कंपनी संभलता भी है, यानी ऑपरेटर इस कंपनी को ग्रो करने की कोशिश करते हैं और यह कंपनी फिर से गिरना स्टार्ट कर देता है। जैसे ही ऑपरेटर ऊपर जाते हैं, अपनी प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, कंपनी में अगेन आपको भारी गिरावट देखने को मिलता है। अभी हाल ही में आप देखेंगे तो पिछले कुछ दिनों से इस कंपनी में ग्रोथ आपको देखने को मिल रहा था, लेकिन आज यह कंपनी छः परसेंट के नीचे जाकर क्लोज हुआ है। तो क्या ऐसे में इस कंपनी को बाई करना चाहिए या फिर निकलने की तैयारी कर लेनी चाहिए? जो लोग भी इस कंपनी में हैवी लॉस लेकर बैठे हुए हैं उन्हें क्या करना चाहिए, सब कुछ डिटेल में एनालाइज करके हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कोई भी पार्ट मिस ना करें। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। तो देखते हैं इस कंपनी के डिटेल। दोस्तों, अगर इस कंपनी के अंदर आप ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं और आपको 40 परसेंट पचास परसेंट की गिरावट देखने को मिल रहा है तो बिल्कुल इस कंपनी को आप लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ सकते हैं, तीन साल पाँच साल के लिए छोड़ सकते हैं और आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपने ऐसा कोई स्टॉक बाई ही नहीं किया, क्योंकि आपका जो कैपिटल है वो ऑलरेडी काफ़ी नीचे जा चुका है। ऐसे में अगर आप सेल भी करते हैं तो आपको कुछ भी वैल्यू नहीं मिलेगा। उसके बाद भी अगर आप निकलने की कोशिश करना चाहते हैं तो बिल्कुल जब ये आपको तेज़ी देखने को मिले एक दो दिन के अंदर, तो फिर आप अपना stop loss daily to daily basis पे लगाकर चल सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप आपने देखा, अगर आपने अपना stop loss daily to daily basis पे लगाया होता तो आज आप एग्जिट कर जाते और अपना टाइम से निकल जाते हैं। ये प्लानिंग करके आप चल सकते हैं। और अगर इस कंपनी के अंदर बाइंग की बात करें तो फिलहाल के लिए दूर रहें तो बेटर है, क्योंकि जब तक कोई ऑपरेटर या फिर कोई बड़ा इन्वेस्टर इस कंपनी में Invest नहीं करता तब तक इस कंपनी का यूं ही हाल रहेगा, यूं ही गिरता चला जाएगा और ऐसे स्टॉक में Invest करना सबसे बड़ी बेवकूफ़ी होगी। इसीलिए आपको ऐसे स्टॉक से दूर रहना चाहिए और ऐसे स्टॉक में अगर आप लॉस कर चुके हैं तो आपको उससे सीख लेकर आगे अपना इम्प्लीमेंट करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.